जब देसी गोवंश के अंदर एक अच्छी मिल्किंग लाइन वाली यानी कि 18 से 20 लीटर तक की दूध की क्षमता वाली जब गाय की डिमांड आती है तो उसके अंदर आपको इस तरह की हल्की सी क्रॉस ब्रीड की गाय देखने को मिलती है। तो उससे पहले सभी दोस्तों और मित्रों को नमस्कार, राम राम। आप देख रहे हैं Rao ji dairy farm और मैं Gauri shankar. दोस्तों आज की जो वीडियो हम आपके लिए लेके आए हैं ये हल्की सी साहिवाल की क्रॉस की गाय है जिसकी दूध देने की क्षमता 20 लीटर के प्लस की है। तीसरी बार अब की बार यह गाय बच्चा देगी और बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया टॉप क्लास कैडर की क्वालिटी वाली मुठिया थन, थनों के अंदर जो गैप है वो भी आप देख सकते हैं और अडर की बनावट है वो भी बहुत ही शानदार है। गाय की डिलीवरी के अंदर लगभग अभी 15 दिन का समय अभी बाकी है। जैसे 12 से 15 दिन का समय जैसे ही निकलेगा तो आप खुद देखेंगे कि गाय की जो अडर की बनावट है, अडर की शेप भी और भी और अधिक बड़ी दिखेगी, सुंदर दिखेगी, शानदार दिखेगी। इतनी बेहतरीन और इतनी शानदार जो गाय है, ये गाय आज आपके लिए सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है। लोकेशन की बात करें तो village Kaminpura, district Shri Ganganagar, state Rajasthan के अंदर उपस्थित है। श्री गंगानगर से 20 किलोमीटर दूरी पर हमारा जो dairy farm है यानी कि जो गांव है, आपको यहाँ पर साहिवाल के अंदर, राठी में, थार पारकर में इत्यादि गाय आपको देखने को मिलती है, जिसमें एक से बढ़ के एक प्यारा देसी गोधन आपको मिल जाता है। जो हमारे किसान भाई dairy farm पे विजिट करके गाय खरीदना चाहते हैं तो उनके लिए ठहरने के लिए, रुकने के लिए सब उत्तम व्यवस्था मिलेगी। वो यहाँ पे आ सकते हैं, dairy farm पे रुक के जो गाय की जैसे कि डिलीवरी हुई हुई है उनकी मिल्किंग चेक करके या फिर अपनी पसंद के अनुसार जैसी गाय वो पसंद करते हैं वो अपनी पसंद के अनुसार देसी गोवंश का चुनाव करके खरीद के ले जा सकते हैं। और जो आज की जो गाय हम आपको दिखा रहे हैं, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, इस गाय की डिटेल के बारे में थोड़ा सा और अधिक बात करें यानी कि इसकी कीमत वगैरह के बारे में बात करें तो इसकी जो कीमत रखी गई है, dairy farming जो किसान भाई हमारे खरीदना चाहते हैं उनके लिए जो इसकी कीमत रखी गई है वो 65,000 यानी कि 65,000 रुपये के अंदर आज ये गाय आपके लिए सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है। और आप ये देख सकते हैं जो ऑर्डर की जो सलवटें हैं ये खुलेगी तो कितना शानदार ऑर्डर बनाएगी। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो सभी दोस्तों और मित्रों को नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय गौ माता।